Hello students, welcome to my youtubechannel shzclassesncert। तो आज हम जो class10 की Unit-4 है कार्बन एंड इट्स कंपाउंड, उसका क्वेश्चन 5 देखेंगे। तो क्वेश्चन 5 में हमसे क्या पूछा गया है, draw the electron dot structure of given compound. हमें ये 4 कंपाउंड दिए गए हैं, हमें इनके क्या बनाने हैं, इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर्स बनाने हैं। तो देखो सबसे पहले आपको है ना कैसे याद करना है इनको, हमने पढ़ा था कि मिथ इथ, इथ मतलब होती है 2 कार्बन्स, तो मतलब 1 2 कार्बन्स, ठीक है। ओइक मतलब एसिडिक का कोई भी ग्रुप होगा। तो जब भी आपको अगर स्ट्रक्चर बनाना आ गया ना तो आपके लिए इजी हो जाएगा इसको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर के टाइप में दिखाना, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या दिखाया, 1 2 कार्बन्स के लिए अपना इथ हुआ, उसके बाद ओइक, ओइक मतलब एसिडिक ग्रुप, तो C double bond O H. उसके बाद हमें क्या करना होता है, इसकी वैलेंसी कंप्लीट करनी होती है, C H three C double bond O H, ऐसे यहाँ से हम इसको दिखा सकते हैं, ठीक है। अब देखो हमें इसकी बनानी है इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, तो इसको लेके चलेंगे हम, इसके, इससे, इसकी हेल्प से हम ये बनाएंगे। कैसे, जैसे ये ओ है, ये तो हमें पता चल गया कि इसको बनना तो ऐसे है, एच एच, ठीक है। देखो पहले कार्बन से लेते हैं, कार्बन का एटॉमिक नंबर होता है 6, तो इलेक्ट्रॉन 2 4, तो यहाँ से 1 2 3 और 4, ऐसे इस कार्बन के 1 2 3 4। ऑक्सीजन का एटॉमिक नंबर होता है 8, तो 2 6, तो 1 2 3 4 5 6, ऐसे ही इसका 1 2 3 4 5 6। ऐसे हाइड्रोजन का होता है 1, तो 1 1 1 और ऐसे इसका 1, ठीक है। तो इतनी सी तो बात है। अब हमें सिंपली क्या देखो क्या करेंगे यहाँ पे, इससे देख इसको लेके चलेंगे। हमें पता कार्बन कार्बन के बीच में बनना है एक बॉन्ड, तो इस कार्बन को अपनी वैलेंसी करने कंप्लीट करने के लिए एक तो इस कार्बन से बॉन्ड बनाना, 3 इन हाइड्रोजन से, तो इसको ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, इससे इन सबसे लेने पड़ेंगे अपने इलेक्ट्रॉन्स। तो अब 1 2 3 4 5 6 7 8 हो गया। जैसे यहाँ से हमने देख लिया कि इनके बीच में क्या बनेंगे, बॉन्ड बनेंगे। ऐसे इस हाइड्रोजन को अपना सेल कंप्लीट करने के लिए इस कार्बन से लेना पड़ता है, ऐसे ऐसे, ठीक है। अब बात आती है इस कार्बन की। इस कार्बन ने क्या किया हुआ है, यहाँ पे देखेंगे तो दो तो ऑक्सीजन को दिए हुए हैं, एक इस ऑक्सीजन को, एक इस कार्बन को। तो क्या करेगा, इससे दो तो इस ऑक्सीजन से ले लेगा, ये एक इस कार्बन से ले लेगा और एक इस ऑक्सीजन से ले लेगा। तो 1 2 3 4 5 6 7 8, यहाँ पे भी कंप्लीट हुआ। अब इस ऑक्सीजन ने क्या किया हुआ है, इस कार्बन से लिया हुआ है, तो यहाँ पे इसके भी 8 कंप्लीट। अब इस हाइड्रोजन ने इस ऑक्सीजन से लिया है, तो हम देख सकते हैं, और इस ऑक्सीजन ने इनसे लिया है।
तो ऐसे ही अगर आपको ये बनाना आ गया तो ये इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर आपके लिए ज़्यादा मुश्किल नहीं बचेगा। तो अपना होता है यहाँ पे ethanoic acid का कंप्लीट। अब जो अपना सेकंड एग्जाम्पल है वो किसका है, propanone का। तो प्रोप मतलब थ्री कार्बन्स, तो वन टू थ्री, ठीक है। उसके बाद ओन, ओन मतलब होता है कीटोन। अब कीटोन का फंक्शनल ग्रुप होता है C double bond O C H three. तो मान लिया मैंने ये वाला एच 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 ऐसे दिखाएंगे तो सी डबल बॉन्ड हमें यहाँ पे दिखाना पड़ेगा एच एच एच। तो यहाँ से हमने इसकी ऐसे नेमिंग कर ली कि C H H C double O C H H H. अब हम क्या करेंगे, सिंपल यहाँ से जैसे बॉन्ड बॉन्ड बने हैं ना वैसे ही यहाँ पे मान लिया यहाँ पे दिखाना चाहूँ तो ऐसे ही सिंपली यहाँ पे हम अपने इलेक्ट्रॉन शो करेंगे और ऐसे यहाँ पे ऑक्टेट कंप्लीट होते हुए हमने दिखाया है। तो ठीक है, यहाँ पे अपना ये propanone का भी हो जाएगा। ऐसे ही H2S का देखेंगे, एस क्या होता है, सेंट्रल एटम, तो सल्फर है, सल्फर के वैलेंस में क्या आएंगे सिक्स, तो one two three four five six. Hydrogen के वैलेंस में वन वन, तो वन यहाँ से वन यहाँ से। अब इसने इसका ऑक्टेट कंप्लीट करने के लिए एस के साथ बॉन्ड बनाया तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर हो जाएगा, ऐसे ही एक इलेक्ट्रॉन अपना यहाँ पे शेयर हो जाएगा, ऐसे सल्फर इन दोनों से एक एक ले लेगा, अपने ऑक्टेट को कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे ही F2 है, F2 का एटॉमिक नंबर कितना होता है नाइन, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा टू सेवन, तो मतलब एफ के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन्स होंगे seven, one two three four five six seven. ऐसे यहाँ पे one two three four five six seven. अब इनको क्या करना, अपना एक ही बॉन्ड बना इनके बीच में, तो ये इससे इलेक्ट्रॉन लेगा अपना ऑक्टेट कंप्लीट, ये इससे इलेक्ट्रॉन लेगा अपना कंप्लीट। आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। होप आपको ये टॉपिक समझ आया होगा। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे इसके नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.